आज बात करेंगे वट इस एगरी कल्चर एक्स्टेंशन इस चैनल के उपर बी ऐसी एगरी कल्चर वाले स्टूडेंट्स के लिए नोट्स और स्टेडी मेटीरियल प्रोवाइड करवाया जाता है तो इस चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें कुमेंट्स में अपने टॉपि एक्स चैनल को आगर हम लेटिंश वर्र्ड इसको ब्रेक करें एक्स का मीन होता है आउट टैं वहीं अक ष्यक्स करेंख बेंशिकर अगर हम stretch out करते हैं तो हम उसको school system से बाहर निकाल के school system की जो boundaries है school college की जो भी boundaries है जब हम education को उस boundary के पार जाकर किसी को education देते हैं तो उसे extension कहा जाता है जो education है वो extension का ही part है तो जो basic concept extension का यही है कि किसी को education देनी है school और college की boundaries के बाहर जाकर जिसमें school का कोई system नहीं रहेगा बट हम उसको education देंगे तो इसे कहते हैं extension education जा agriculture extension जो इसमें करते क्यां है agriculture extension में जो भी agriculture की mostly इसमें rural development होती है जितनी भी rural developmental development के लिए policies हैं जा कोई भी नई researcher है जा कोई भी farmers के लिए कोई भी नया solution है उनकी problems का तो उसको farmers तक पहुचाने का एक ही रास्ता है वो है agriculture extension जिसमें हम education देते हैं so इसमें एक बात है कि education कितने type की होती है और education क्या है education का मतलब होता है किसी के भी attitude, skills और जो भी उसके पास knowledge है उसको increase करना और उसमें desirable changes लेकर आना अगर हम किसी person की knowledge, attitude और skills में desirable changes लेकर आना उसे हम education कहते हैं वो education की वज़े से होता है तो education तीन तरह की होती है informal education का मतलब है जो हम daily life के experience से पूरी life सीखते रहते हैं किसी भी चीज से अपने जो आसपास environment है उससे हम जो भी experience करते हैं जो भी सीखते हैं फूल लाइफ के लिए उसे informal कहते हैं non-formal education वो होती है जो कोई एक particular education होती है जो कोई मतलब के एक systemic activity होती है जो किसी particular चीज को बताने के लिए जैसे मान लो किसी कोई नई एप आई है जो कुछ भी कुछ भी नया आया है जो किसी को नहीं पता जा हमने किसी चीज की ट्रेनिंग लेनी है जैसे यह वोकेशनल अडल्ट education वोकेशनल एजूकेशन फंक्शनल लेटरेसी जो यह कुछ पटिकुलो टॉपिक है जो हमने सीखने है तो उनको सिखाने के लिए नॉन फॉर्मल एजुकेशन होती है लास्ट वाली है फॉर्मल एजुकेशन जो हम सबको पता है जो हम एक पटिकुलर स्कूल में जाकर पूरे सिस्टम के साथ लेते हैं जो होती है फॉर्मल एजुकेशन सो मुझे अमीद है आपको अच्छे लेगी होगी वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बीस से अग्रीवल जरुवाले स्टूडेंट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें थैंक्स फॉर वाचिंग